बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to my channel cooking with Malika. उम्मीद है कि आप सब खैर आफ़ियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश और आबाद रखे, आमीन सुम्मा आमीन। तो व्यूवर्स, आज फिर हाजिर हैं एक बहुत ही मज़ेदार किस्म की, बहुत ही मुनफरिद किस्म की रेसिपी लेकर आपकी खिदमत में। आज हम बहुत ही टेस्टफुल, बहुत ही जल्दी बन जाने वाला और सबसे ख़ास बात यह कि बहुत ही कम मसालों के साथ chicken malai boti तैयार करने जा रहे हैं, जिसको बनाना तो बेहद आसान है और बात की जाए जायका की, लज्जत की, तो बहुत ही बाकमाल और बेमिसाल बनने वाला है। बग़ैर कोयलों के बहुत ही टेस्टफुल सा। और तवे के ऊपर हमने ये malai chicken boti कैसे रेडी किया, चलिए देख लेते हैं। इसके लिए हमने 150 ग्राम ले लिया है chicken. Chicken के पीसेस मैंने छोटे छोटे क्यूब्स में किए हैं। मैं आपको यही रिकमेंड करूँगी कि पीस आप नॉर्मल ही रखिएगा, ज़्यादा बड़े मत रखिएगा, ताकि इसको गलाने में, इसको टेंडर करने में हमें ज़्यादा मुश्किल का सामना ना करना पड़े। तो चलिए बस अब मसालों के साथ इसकी मैरिनेशन कर लेते हैं। हाफ़ टी स्पून इसमें शामिल कर देते हैं अदरक पाउडर और हाफ़ टी स्पून ही लहसुन पाउडर शामिल कर देते हैं। ये पाउडर नहीं है तो आप हाफ़ टी स्पून लहसुन अदरक का पेस्ट भी शामिल कर सकते हैं। हाफ़ टी स्पून ही इसमें शामिल कर देंगे काली मिर्च का पाउडर। इसी तरह हाफ़ टी स्पून सफ़ेद मिर्च का पाउडर शामिल कर देंगे। हाफ़ टी स्पून गरम मसाला पाउडर शामिल कर देंगे जो कि रोस्टेड है। हाफ़ टी स्पून ही नमक शामिल कर देंगे। मसालों की मिकदार आप chicken की मिकदार के मुताबिक कम या ज़्यादा कर सकते हैं। एक टीस्पून सिरका शामिल कर देंगे। सफ़ेद सिरका मैंने शामिल किया है, अगर आपके पास ये नहीं है तो आप दो टीस्पून लेमन का जूस भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे क्या होगा कि chicken बहुत ज़्यादा टेंडर और सॉफ्ट बनेगा, बिल्कुल मलाई जैसा। दो टीस्पून भर के शामिल कर देंगे मलाई के। यहाँ पे मैंने फ्रेश क्रीम इस्तेमाल की है, यानी कि डिब्बे की क्रीम इस्तेमाल की है। अगर आपके पास ये नहीं है तो दो टीस्पून भर के आप मलाई की शामिल कर दीजिएगा। एक टीस्पून शामिल कर दिया है चाट मसाला पाउडर, इसको चटपटा और फ्लेवरफुल बनाने के लिए। और दो टीस्पून भर के शामिल कर देंगे कॉर्नफ्लोर के। कॉर्नफ्लोर नहीं है तो मैदा भी यूज़ कर सकते हैं और मैदा की जगह पे आप अरारोट ले सकते हैं। तो चलिए बस एक और काम कर लेते हैं। तीन टेबलस्पून मैंने ले लिया है धनिया, जिसको कट कर लिया है, और इसी तरह तीन अदद हरी मिर्चें ले ली हैं। इन दोनों को हम पीस लेते हैं। इसकी पेस्ट भी हम इसके अंदर शामिल करेंगे। बहुत ही ज़्यादा फ्लेवरफुल और बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार बनाने के लिए chicken malai boti को। तो एक टीस्पून भर के ये पेस्ट बन गया, ये भी हमने शामिल कर दिया। और तीन टीस्पून भर के शामिल कर देंगे दही के, जिससे कि chicken बहुत ज़्यादा सॉफ्ट और बहुत ही ज़्यादा जूसी और साथ साथ बहुत ज़्यादा क्रीमी बन जाएगा। तो बस व्यूवर्स, यही हमारे मुख्तसर से अज्जा थे जो हमने इसके अंदर शामिल कर दिए हैं। अब हमने अच्छी से मिक्सिंग कर लेनी है। एक अच्छे तरीके से कोटिंग करेंगे। हर हर बोटी पे अच्छे तरीके से मसाला आ जाना चाहिए ताकि इन मसालों का फ्लेवर chicken के अंदर आ जाए। यहाँ पे मैं इसको तीन से चार घंटे के लिए रखने जा रही हूँ। अगर आपके पास टाइम कम है तो कम अज़ कम आधा घंटा के लिए इसको मैरिनेट करके ज़रूर रखिएगा।
ताकि सारे ही स्पाइसेस का फ्लेवर अच्छे तरीके से chicken एब्जॉर्ब कर ले। एक टीस्पून इसके अंदर शामिल कर देंगे मेल्टेड बटर, या आप घी भी शामिल कर सकते हैं, इसकी जगह ऑयल भी शामिल कर सकते हैं। तो बस इसको मिक्स करने के बाद अब हमने स्टिक्स ले ली हैं। यहाँ पे मैंने वुडन स्टिक्स यानी कि लकड़ी की स्टिक्स इस्तेमाल की हैं, और अगर आपके पास लोहे के रॉड हैं यानी कि लोहे की सलाहें हैं तो आप लोहे की सलाहें भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर लकड़ी की इस्तेमाल करेंगे तो तवे पे फ्राई करना आसान हो जाएगा, और लोहे की सलाहें हम तब यूज़ करते हैं जब हमें बारबेक्यू करना हो यानी कि कोयलों पे उनको अच्छे तरीके से फ्राई करना हो। तो इसलिए बस आसानी के लिए मैंने यहाँ पे लकड़ी की स्टिक्स का इस्तेमाल किया है। चार बोटियाँ मैंने एक लकड़ी के स्टिक्स के अंदर भर दी हैं। इसी तरह बाकी चार बोटियाँ भी हम हर स्टिक के अंदर भर देंगे। तो ये देखिए बस इसको मैरिनेट करके तकरीबन तीन से चार घंटे के लिए मैंने रखा था और ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट और मज़े की बन चुकी हुई हैं। ये सारी ही स्टिक्स हमने भर दी हैं। अब हमने तवा गर्म कर लेना है। पहले तवा आपने हाई फ्लेम पे गर्म करना है, उसके बाद फ्लेम को बिल्कुल स्लो कर देना है और उसके बाद इन स्टिक्स को तवे के ऊपर शामिल कर देना है। और तकरीबन दो से तीन मिनट के लिए हमने लो फ्लेम पे एक साइड को कुक कर लेना है। तो बस व्यूअर्स यहाँ पे थोड़ा सा आपको तहम्मुल का मुज़ाहिरा करना होगा। जैसे ही एक साइड हल्की सी गोल्डन हो जाएगी आपने साइड चेंज कर देनी है और दूसरी साइड को भी बिल्कुल इसी तरह दो से तीन मिनट के लिए गोल्डन क्रिस्पी और टेंडर हो जाने तक फ्राई कर लेना है। और इसी तरह दूसरी साइड को भी फ्राई करने के बाद हमने साइड फिर चेंज कर देनी है, लेकिन उससे पहले इसके ऊपर बटर या घी लगा देंगे। यहाँ पे मैं देसी घी लगा रही हूँ, आप चाहें तो बटर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दोनों से ही बहुत अच्छा फ्लेवर भी आ जाएगा और एक शाइनिंग सी आ जाएगी बोटियों के ऊपर। तो चलिए वो जैसे जैसे हम साइड्स चेंज करते जाएंगे साथ साथ बटर या घी भी इसके ऊपर अप्लाई करते जाएंगे। तो दो साइड्स फ्राई हो जाने के बाद हमने साइड्स को दोबारा से चेंज करना है और तीसरी साइड को भी फ्राई कर लेना है। इसी तरह हमने चारों साइड्स को बहुत ही अच्छे तरीके से बिल्कुल लो फ्लेम पे दो दो तीन तीन मिनट के लिए फ्राई करना है। इससे क्या होगा कि बोटियाँ अंदर तक हमारी जूसी रह जाएंगी, पक जाएंगी, कच्ची नहीं रहेंगी और इसके साथ साथ ऊपर से बहुत ज़्यादा क्रिस्पी और मज़े की हो जाएंगी और एक बहुत ही अच्छा फ्लेवर आ जाएगा। यानी कि बस बारबेक्यू यानी कि कोयले के बगैर और बगैर ओवन के ही आप बहुत ही मज़ेदार किस्म की chicken की बोटियाँ आराम से रोस्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे बस हमारी ये मज़ेदार सी chicken की बोटियाँ अच्छे तरीके से फ्राई हो चुकी हैं। अब हम इसको करते हैं डिश आउट। कुछ सैलड मैंने काट रखा है, प्याज के रिंग हैं और खीरे के पीसीस हैं। इसके ऊपर हम इसको रख देते हैं और मज़ेदार सी chicken malai boti बहुत ही आसानी के साथ बहुत ही जल्दी बन जाने वाली और बहुत ही कम चीज़ों के साथ हमने तैयार कर ली है। चलिए अंदर से देखते हैं कितनी सॉफ्ट और मज़े की बनी है। ये देखिए कितनी जूसी है ये और बहुत गर्म भी है, लेकिन फिर भी मैं आपको अंदर से दिखाती हूँ ताकि आपको इसका अंदर का टेक्सचर और इसका जूसीपन नज़र आ सके।
तो व्यूअर्स रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और शेयर कर दीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको मेरी नई नई वीडियोस की नोटिफिकेशन फ़ौरन से मिल सके, जो फ्री ऑफ कॉस्ट है। पार्टी और फंक्शंस में बनाने के लिए बेहतरीन आइडिया है, फ़ौरन से ही बन जाएंगी और बहुत मज़े की भी बनेंगी। मेहमानों के आ जाने भी बनाइए, बच्चों के लिए बनाइए, बच्चों के लंच बॉक्स के लिए बनाइए या खुद के लिए एज अ स्टार्टर chicken खाना चाहते हैं तो जल्दी से इसको बनाइए और खूब इंजॉय कीजिए। इस रेसिपी को आपने ज़रूर ट्राई करना है और ट्राई करने के बाद ज़रूर बताइएगा कि आपने मेरे सारे ट्रिक्स एंड टिप्स को फॉलो करते हुए जब malai chicken boti बनाया तो कैसा बना, आपके घर वालों को कैसा लगा। इंशाल्लाह सबको ही बेहद पसंद आएगा। तो चलिए व्यूअर्स इजाज़त दीजिए, फिर हाजिर होंगी इंशाल्लाह एक नई रेसिपी के साथ। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, मुझे भी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।